Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज सुबह से canada और भारत के बीच में जो टेंशन बढ़ती जा रही है उसको लेकर आप सब जानते होंगे। मैंने भी इसको लेकर दो वीडियो बनाया, आप जरूर देखिएगा। और जैसा कि आपको पता होगा, सबसे पहले canada ने भारत के जो डिप्लोमेट हैं उनको यहां पर एक्सपेल किया, बर्खास्त किया, और इसी को देखते हुए भारत ने भी canada के सीनियर जो डिप्लोमेट हैं उनको यहां पर एक्सपेल कर दिया है और कहा है कि भारत से पांच दिन के अंदर अंदर आप चले जाइए। लेकिन आपके मन में एक डेफिनेटली सवाल आना चाहिए कि आखिरकार canada ही क्यों, मतलब canada में ही क्यों वहां पर इतना ज्यादा khalistan की चर्चा होती है। जो खालिस्तानी सेपरेटिस्ट हैं, जो टेररिस्ट हैं, वो वहीं पर उनको जगह क्यों मिलता है, आखिर इसका कारण क्या है? और ये आपको लगभग 40 साल से देखने को मिलेगा। वो मैं आपको पूरा इतिहास इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखना है आप सभी को, अगर आप upsc 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी एक सिंगल बैच में करना चाहते हैं तो हमारा तीन लाइव बैच ये 22 ऑफ सितंबर से स्टार्ट हो रहा है। कमेंट सेक्शन में सभी के लिंक दिए हुए हैं, वहां पर जाइए और यूज करिए कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले यह देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, canada के पीएम, जैसा कि आपको पता है, उन्होंने डायरेक्ट एलिगेशन लगा दिया। बहुत ही शॉकिंग था एक तरह से कि canada की पार्लियामेंट में, हाउस ऑफ कॉमन में भारत के ऊपर इस तरह से इल्जाम लगाना, मतलब ये साफ दिख रहा था canada भी चाहता है कि भारत के साथ जो रिलेशन है वो और खराब हो, और इसका जिम्मेदार और कोई नहीं, ये है जस्टिन ट्रूडो, उस वहां के प्राइम मिनिस्टर। क्योंकि अगर आप दोनों देश के ऐसे रिलेशंस देखोगे तो काफी नॉर्मल हैं, काफी अच्छे हैं। भारत से कई लोग canada जाते हैं, पढ़ने जाते हैं, कई चीजों के लिए जाते हैं, लेकिन यह कहना डायरेक्टली पार्लियामेंट के अंदर कि भारत जिम्मेदार है जो टेररिस्ट था हरदीप सिंह निज्जर, उसके मृत्यु को लेकर, और इसी को देखते हुए भारत सरकार भी पीछे नहीं हटी और उन्होंने भी कह दिया कि एक तरह से जो canada है वो लगातार खालिस्तानी टेररिस्ट और एक्सट्रीमिस्ट को शेल्टर देता रहता है, प्रोटेक्ट करता रहता है। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने कह दिया कैनेडियन पॉलिटिकल जो फिगर्स हैं वो ओपनली अपना सिंपैथी रखते हैं एक्सट्रीमिस्ट के ऊपर, मतलब कि जो खालिस्तानी टेररिस्ट हैं उनको अपना सपोर्ट देते हैं, और ये इस तरह की स्पेस देना वो कहीं ना कहीं सही नहीं है। canada को इसको लेकर एक्शन लेना चाहिए। अब मैं आता हूं इसके इतिहास को लेकर। देखो, सबसे पहले हम रिसेंट की बात करेंगे। जो एंटी इंडिया एक्टिविटीज हैं canada में, ध्यान रखिएगा ये सॉरी ये इंडिया लिखा हुआ है, basically anti India activities in Canada की बेसिकली हम बात कर रहे हैं। तो जो एंटी इंडिया एक्टिविटीज canada में हो रहा है वो कई वर्षों से चलता आ रहा है, लेकिन रिसेंट टाइम्स में अगर आप देखोगे तो दो ऐसे एक्टिविटीज आपको देखने को मिलेंगे। और सबसे रिसेंटली वाला मैं आपको याद दिलाता हूं, फोर्थ ऑफ जून को। फोर्थ ऑफ जून को आपको क्या, आपको याद है क्या हुआ था? ओंटारियो के जो ब्रैम्पटन है, ब्रैम्पटन बेसिकली मैं आपको बताऊं तो सबसे ज्यादा जो सिख पॉपुलेशन रहती है canada के अंदर वो आपको ब्रैम्पटन में ही देखने को मिलेगी। तो वहां पर जो 39 नाइन्थ एनिवर्सरी था ऑपरेशन ब्लू स्टार का, गोल्डन टेम्पल अमृतसर में जो ऑपरेशन ब्लू स्टार चला था उसको एक प्रकार से परेड के माध्यम से सेलिब्रेट किया जा रहा था। मतलब पांच किलोमीटर लंबा परेड निकाला गया था जिसमें जो इंदिरा गांधी जी हमारी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की का असैसिनेशन हुआ था, हत्या की गई थी, उसको ये लोग सेलिब्रेट कर रहे थे इस तरह। ये पहला इंसिडेंट। और इसके पहले भी अगर आप देखोगे तो वो आपका पिछले साल एक इंसिडेंट हुआ था जहां पर जो प्रो खालिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन है सिख फॉर जस्टिस, इन्होंने रेफरेंडम कराने की कोशिश की। रेफरेंडम किस बात का? कि भारत से जो स्टेट है पंजाब उसको अलग दर्जा मिले, अलग कर दिया जाए, khalistan स्टेट बनाया जाए, वो उसको लेकर रेफरेंडम था। और लगभग एक लाख लोग उस रेफरेंडम में आए थे और भारत सरकार ने डायरेक्टली यहां पर चुनौती दी थी और canada की सरकार को साफ-साफ कहा था ये एंटी इंडिया एक्टिविटीज हैं, आपको इसको रोकना चाहिए। और canada की सरकार ने एज सच उस समय कुछ नहीं किया। और भारत सरकार ने यह भी कहा था कि हमने जिनको भी टेररिस्ट डिक्लेयर किया है आपको भी टेररिस्ट डिक्लेयर करना चाहिए। और मैं आपको बता दूं सिख फॉर जस्टिस ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये भारत में ऑलरेडी बैंड है, इसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया हुआ है क्योंकि पंजाब इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर 2022 में इस यहां पर आरपीजी अटैक हुआ था, वो इन्हीं के द्वारा कराया गया था। अब देखिए क्या है ना, ये सारी चीजों को देखते हुए एस जयशंकर साहब का भी उस समय बयान आया था और उन्होंने कहा था we are at a loss to understand other than the requirements of vote bank politics. तो साफ साफ एस जयशंकर साहब ने कहा था कि जिस तरह से सेपरेटिस्ट को स्पेस दिया जाता है canada के अंदर, ये साफ दिखाता है कि ये वोट बैंक पॉलिटिक्स के अलावा और कुछ नहीं है। एस जयशंकर साहब ने कहा कि मुझे ये समझ नहीं आता कि आखिरकार और दूसरा कारण क्या हो सकता है। अब क्वेश्चन यह है कि ये जो रिसेंट इंसिडेंट हुए हैं, क्या पहले भी इस तरह के इंसिडेंट हुए हैं? बिल्कुल। इनफैक्ट मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं। दो हज़ार दो में, 2002 में बेसिकली क्या हुआ था, Toronto based Punjabi language weekly है जिसका नाम था सांझ सवेरा, जो कि इंदिरा गांधी जी की जो डेथ एनिवर्सरी थी उसका जो कवर इलस्ट्रेशन है उनके मर्डर का, वो उन्होंने सांझ सवेरा के अंदर दर्शाया था। और उसका हेडलाइन आपको पता है क्या था? उसमें हेडलाइन लिखा हुआ था honour the martyrs who killed the sinner. मतलब वो उसको सेलिब्रेट कर रहे थे, वो ऑनर कर रहे थे जो मार्टर हैं जिन्होंने इंदिरा गांधी जी की हत्या की थी, एक head of head of the government की हत्या की थी, उसको ये लोग सेलिब्रेट कर रहे थे। और सबसे चौंकाने वाली बात तो ये थी, मैं आपको बताऊं जब मैं इसके बारे में पढ़ रहा था कि ये जो ये जो आपका पेपर था ना, वीकली था, उसमें canada की सरकार अपना ऐड दे रही है, मतलब एक तरह से canada की सरकार उसको उसको सपोर्ट कर रही है। जब इस तरह का वीकली आता है, इस तरह का जो न्यूज़पेपर आता है, वो तो एंटी एंटी इंडिया एक्टिविटी कर रहा है, तो canada की सरकार कैसे उसको सपोर्ट कर सकती है, कैसे अपना एडवर्टीजमेंट उसके अंदर दे सकती है, वो ऐसा उस समय देखने को मिला था। तो ओवरऑल आपको यह समझना है कि canada एक प्रकार से खालिस्तानी जो सपोर्टर्स हैं, जो मिलिटेंट वॉइसेज हैं, उनके लिए एक प्रकार से सेफ हेवन है, वो आराम से जाते हैं और उनको स्पेस मिल जाता है वहां पर। और 2002 तो छोड़िए, बेसिकली अगर आप देखोगे यहां पर जो बुक्स वगैरह लिखी गई हैं, फॉर एग्जांपल यहां पर जो मिलेविस्की उन्होंने बुक लिखा था that is blood for blood 50 years of the global Khalistan project 2021 में ये बुक लिखी गई थी। उस अपने बुक के अंदर यहां पर उन्होंने कहा कि ये जो खालिस्तानी चैलेंज है वो भारत 1980s में से फेस करता आ रहा है। 1982 में भी इंदिरा गांधी जी जब प्राइम मिनिस्टर थी तब यहां पर लगातार वो canada को अर्ज करती थी, लिखती थी। और उस समय canada के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? वो थे आपके पियर ट्रूडो, पियर ट्रूडो। और ये पियर ट्रूडो और कोई नहीं है, ये जस्टिन ट्रूडो जो अभी प्राइम मिनिस्टर हैं उन्हीं के पिताजी हैं पियर ट्रूडो। और 1980 से 1984 के बीच में और 1968 से 1972 के बीच, 79 के बीच में पियर ट्रूडो प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं canada के। और ये पूरा मामला तब से चलता आ रहा है, तब से भारत सरकार रिक्वेस्ट करती रही है, करती रही है कि प्लीज इस चीज को रोकिए 1982 से। और आप समझ सकते हैं कि आज लगभग 40 वर्ष हो चुके हैं, लेकिन canada को कुछ और ही समझ में आता है। अब क्वेश्चन यह है कि आखिरकार canada ऐसे कैसे कर सकता है, क्यों करता है, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। देखो इसका भी आंसर, ये जो बुक लिखी गई थी मिलोस्की के द्वारा, उन्होंने अब इसका आंसर इसी बुक में लिखा। और वो लगभग लगभग आप कह सकते हो जो एस जयशंकर साहब का बयान था ना वोट बैंक पॉलिटिक्स का, वैसा ही आपको देखने को मिलेगा। तो यहां पर देखिए उन्होंने आंसर क्या दिया इस चीज को लेकर कि आखिरकार canada इस चीज को सपोर्ट क्यों करता है। उनका आंसर यह था कि वैसाखी के दिन, देखो क्या होता है, जो सिखिज्म में आप देखोगे तो वैसाखी एक सबसे बड़ा फेस्टिवल है, राइट। तो canada के अंदर भी जो हमारी सिख डायस्पोरा, जो सिख पॉपुलेशन है, वो उसको सेलिब्रेट करती है। तो सड़कों पर जब 1 लाख सिख एक साथ निकलते हैं, उससे ज्यादा लोग निकलते हैं, तो वहां की जो सरकार है उनको लगता है कि कुछ जो चुनिंदा सिख लोग हैं, जो खालिस्तानी टेररिस्ट हैं एक प्रकार से, कुछ जो लोग हैं चुनिंदा, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, ध्यान से समझिएगा, मैं कह रहा हूं कि canada की सरकार को यह लगता है कि जितने सिख पीपल सड़कों पर निकले हैं वैसाखी के दिन, वो वो बेसिकली सभी एक तरह से khalistan को सपोर्ट करते हैं, ऐसा canada की सरकार को लगता है। ये किसने लिखा? ये मिलवेस्की ने अपने बुक में लिखा। और यही कारण है जिसकी वजह से वो लोग चुप रहते हैं इन सारे चीजों को लेकर। जब भी यहां पर खालिस्तानी सपोर्टर्स आते हैं और भारत को तोड़ने की बात करते हैं तो वहां की सरकार कुछ नहीं करती है, वो चुप रहती है। क्यों? क्योंकि उनको लगता है ये ये वोट है उनके लिए, अगर वो इसके खिलाफ बोलेंगे तो वो पूरा का पूरा 1 लाख जो जो लोग निकले हैं सड़कों पर और जो पॉपुलेशन है वो उनको वोट नहीं देगी, और इसी की वजह से वो करते रहते हैं। 2021 के सेंसस के हिसाब से मैं आपको बता दूं कि canada के अंदर 2.1% पॉपुलेशन सिख की है और वो फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजियस ग्रुप है, और भारत के बाद से सबसे ज्यादा सिख पॉपुलेशन आपको canada के अंदर ही देखने को मिलेगी। और आज के डेट में आप देखोगे तो canada में सिख लॉ मेकर्स जो ऑफिशियल्स हैं वो हर लेवल पर हैं, गवर्नमेंट, हर एक लेवल पर आपको देखने को मिलेंगे, जो कि एक अच्छी बात है, there is no doubt about it. लेकिन यहां पर प्रॉब्लम यही है कि वहां की जो सरकार है उनको लगता है कि सारी की सारी जो सिख पॉपुलेशन है वो खालिस्तानी है, और जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है यहाँ पर, क्योंकि वहां से भी लगातार जो लोग हैं वो इस चीज को रिजेक्ट करते रहते हैं। जैसा मैंने आपको बोला था, कुछ चुनिंदा ऐसे लोग हैं जो canada के अंदर हैं, वो इस तरह की एंटी इंडिया एक्टिविटी करते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि क्या भारत के अंदर आखिरकार ये khalistani movement अभी भी क्यों चल रहा है, ये भी आपके मन में सवाल आएगा, क्योंकि भारत में तो ये खत्म हो गया है। और ये बात बिल्कुल सही है, भारत के अंदर कोई भी आपको khalistani movement देखने को नहीं मिलेगा। थोड़े बहुत कुछ चीजें, जैसे अभी रिसेंटली जी ट्वेंटी से जस्ट पहले आपने देखा होगा दिल्ली के मेट्रो स्टेशन पर khalistan जिंदाबाद इस तरह के कुछ कुछ नारे लिखे गए थे। उसका मेन कारण ये होता है कि ये लोग क्या करते हैं कि भारत में कुछ लोगों को ये लोग पैसे वगैरह ट्रांसफर कर देते हैं और उनसे वो छोटा मोटा काम करा लेते हैं, जो कि कुछ मतलब नहीं है। भारत में तो कहीं से भी, मतलब दूर दूर तक आपको ये khalistan अलग सेपरेट स्टेट का तो कहीं नहीं मिलता है। बहुत सारे भाई बंधु हैं, सिख पॉपुलेशन, हम दिन रात उठते बैठते हैं, ये तो है ही नहीं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना, ये जो khalistani movement है वो बेसिकली आपको फॉरेन में ही देखने को मिलेगा, चाहे यूएस हो गया, यूके हो गया, canada हो गया। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि khalistan movement का जो इंसेप्शन है, जो बीज है, वो भी फॉरेन से ही शुरुआत हुआ था। और सबसे पहला डिक्लेरेशन सिख स्टेट बनाने का वो दिया गया था none other than New York Times के अंदर। क्या आपको ये बात पता है? यूनाइटेड स्टेट्स के न्यूयॉर्क टाइम्स, जो आज के डेट में काफी जाना जाता है न्यूयॉर्क टाइम्स, उसके अंदर पहली बार इसका एड दिया गया था। सोच के देखिए कि हमें सिख स्टेट चाहिए, अलग सिख स्टेट चाहिए। तो बेसिकली आपको ये फॉरेन लिंक ही देखने को मिलेगा। और आपको पड़ोसी जो देश है ना, भारत के पड़ोसी देश, दुश्मन देश आप कह सकते, पाकिस्तान हो गया, चाइना हो गया, ये लोग भी समय समय पर यहां पर सपोर्ट करते रहते हैं। इसका एग्जांपल मैं आपको बताता हूं। चाइना, अब आप में से कई लोग पूछेंगे पाकिस्तान तो चलो समझ में आता है, वहां पर बॉर्डर स्टेट है, वो सपोर्ट करता रहता है khalistan movement को। चाइना कैसे करता है मैं आपको बताता हूं। लास्ट टाइम क्या हुआ था, जो ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान जो टेररिस्ट गोल्डन टेम्पल में भिंडरावाले और बाकी जो छुपे हुए थे, उनके पास चाइनीज मेड आरपीजीज पाया गया था। जी हां, जो रॉकेट्स हैं वो पाए गए थे और यही कारण था जिसकी वजह से इंडियन आर्मी को टैंक का इस्तेमाल करना पड़ा था। ऑल्दो हम समझ सकते हैं गोल्डन टेम्पल एक बहुत बड़ा आस्था का केंद्र है, सिख भाई बहनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन उस समय जिस तरह का सिचुएशन हो गया था वो काफी इमोशनल मोमेंट था। तो ये साफ दिखाता है कि चाइना किस तरह से इसके अंदर इन्वॉल्व था, वो हमें देखने को मिला। फाइनली देखो कंक्लूजन क्या निकलता है। कंक्लूजन यही है, हमें एक चीज समझने की जरूरत है कि it is important to note here that not all Canadian Sikh are Khalistan supporter. जो भी canada के अंदर सिख रह रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो खालिस्तानी सपोर्टर्स है। उसमें कुछ चुनिंदा ऐसे लोग हैं जिन जो कि इस पूरे मुद्दे को थोड़ा सा लाउडली उठाने की कोशिश करते हैं, जोर शोर से उठाने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से जो canada के लीडर्स हैं उनको लगता है कि ये सारे के सारे सिख पॉपुलेशन चाहते हैं khalistan स्टेट, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। तो अब देखते हैं आगे इसको लेकर क्या होता है, बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको काफी कुछ समझ में आया होगा, जो पूरा इतिहास है canada में आखिरकार सपोर्ट क्यों मिलता है वो आपको जानने को मिला होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम canada की बात करते हैं, नॉर्थ अमेरिका की बात करना है, आपको बताना है दुनिया का Largest fresh water lake ये कहां पर आपको देखने को मिलेगा? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, upsc की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।